दोस्तों, राजस्थान की स्कॉलरशिप के छात्रों ने जिन्होंने फॉर्म अप्लाई कर रखे हैं ना, अब उनमें विभाग ने हाल ही में NBA या नए ग्रेडिंग प्रणाली को लागू कर दिया है। अब इस प्रणाली से छात्रों की 1 लाख से ज़्यादा छात्रों की छात्रवृत्ति रुक जाएगी। अब विभाग ने ऐसा क्यों किया है और NBA या नैक प्रणाली क्या है जिसको अभी हाल ही में लागू किया है विभाग ने? दोस्तों, आप सभी को पता है इससे पहले ही छात्रों को काफ़ी परेशानियों से स्कॉलरशिप मिल रही है। अब जो NBA और नैक ग्रेडिंग प्रणाली जो लागू हुई है ना दोस्तों, इससे तो छात्रों की छात्रवृत्ति रुकी जाएगी। आपने अगर नहीं देखा है न्यूज़पेपर में देख सकते हैं कि 99% कॉलेजों के पास में नैक या NBA grading नहीं है। लाखों स्टूडेंट की छात्रवृत्ति पर संकट संभव है इसका। तो विभाग की तरफ से ये जो NBA grading प्रणाली आई है ना दोस्तों, ये NBA grading प्रणाली क्या है, क्या इसके नए नियम हैं और छात्रों की छात्रवृत्ति किस प्रकार से रुक सकती, कंप्लीट जानकारी वीडियो में देने वाला हूं। दोस्तों, बहुत बड़ी समस्या विभाग ने खड़ी कर दी है। जिन छात्रों की स्कॉलरशिप अभी तक नहीं आई है, चाहे उनके बिल बन गए हैं, नया छात्र है या पुराना छात्र है या किसी भी ईयर का छात्र है, दोस्तों प्लीज़ NBA grading प्रणाली को देख लेना। बड़ी समस्या है स्कॉलरशिप लेने वाले अब इन छात्रों के लिए, क्योंकि सरकार ने नए नए नियम जारी कर दिए हैं। अब आपकी जो SGA विभाग है ना, डिपार्टमेंट है जो आपके लिए स्कॉलरशिप का नियम और संशोधन जारी करता है दोस्तों, इसने नए नियम जारी किए हैं। तो चलिए जान लेते हैं कंप्लीट क्या जानकारी है NBA grading प्रणाली की। इससे पहले जिन छात्रों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है दोस्तों, अब तो कर लो, जो भी अपडेट आते हैं आपको मिलते रहेंगे। बड़ी समस्याएं देखने को मिल रही हैं, इससे पहले कि और भी कोई समस्याएं जल्दी से जल्दी स्कॉलरशिप ले लेना। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लो जितने भी अपने भाई हैं जो हमसे जुड़े हुए हैं। और चलिए बिना देर करते हुए वीडियो को यहाँ से स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा कि SJ के नए नियमों में नए ग्रेडिंग होने की बाध्यता है। वर्ष 2024 से पूर्व नए ग्रेडिंग होना जरूरी है, यानी कि अब 2024 चल रही है, इससे पहले कॉलेजों के पास में नए ग्रेडिंग या NBA grading होना बहुत ज़रूरी है। क्या कहता है नया नियम, यहाँ से चलिए जानते हैं। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग SJ के नए नियमों से विश्वविद्यालय एवं सरकारी और व निजी कॉलेजों के पास में वर्ष 2024 के अंत तक नेशनल असेसमेंट एक्रीडिएशन काउंसिल यानी नैक या नेशनल फोर ऑफ एक्रीडिएशन NBA से ग्रेडिंग होने पर ही स्टूडेंट को उत्तर मैट्रिक या अन्य छात्रवृत्तियां मिल पाएंगी। यानी NBA या नैक ग्रेडिंग होने पर ही छात्रों को उत्तर मैट्रिक हो या फिर अन्य कोई भी छात्रवृत्ति हो वो यहाँ से मिल पाएगी।
जबकि असल में अब तक 99% कॉलेजों के पास तो ये NBA grading प्रणाली है ही नहीं है। ऐसे में लाखों स्टूडेंट की छात्रवृत्ति पर संकट मंडरा सकता है। सरकारी व निजी कॉलेज संचालकों ने विभाग से शर्तों में रियासत मांगी है, यानी कि इस शर्त को लागू नहीं किया जाए, क्योंकि अगर ये शर्त लागू हो जाती है तो छात्रों की स्कॉलरशिप नहीं जाएगी। दोस्तों कन्फर्म है, जिन छात्रों की आ चुकी है बहुत खुशखबरी की बात है, लेकिन आगे अगर इस नियम से छात्रवृत्ति नहीं मिल पाएगी अगर ये नियम लागू हो जाता है तो। इससे क्या कहा है विभाग ने आगे कि विभाग से लाखों स्टूडेंटों को छात्रवृत्ति एजे विभाग की ओर से राजस्थान के मूल निवासी स्टूडेंटों के लिए अनुसूचित जाति, जनजाति, ओबीसी, अन्य घुमंतु, एसबीसी, सर्वजन छात्रवृत्ति, उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति, उच्च शिक्षा के जो भी है सभी छात्रवृत्तियां दी जाती हैं। इन विभिन्न श्रेणियों की छात्रवृत्तियों के लिए लाखों स्टूडेंटों को नियमित रूप से छात्रवृत्ति प्राप्त होती है। इसके लिए प्रक्रिया विधि और कॉलेजों की ओर से पूरी करवाए जाने के बाद में विभाग छात्रवृत्ति प्रदान करता है। यानी कि आपका फॉर्म में कंप्लीट काम हो जाने के बाद में कॉलेज की तरफ से ही आपको जो विभाग है छात्रवृत्ति प्रदान करेगा, लेकिन NBA लागू हो जाएगा तो कॉलेज से ही आपका फॉर्म आगे फॉरवर्ड नहीं हो पाएगा। और क्या कहता है NBA के बारे में, कॉलेजों के बारे में सभी देखिए। विधि कॉलेजों के लिए नए ग्रेडिंग जरूरी है, अन्यथा योजना से बाहर हो जाएंगे। नए ग्रेडिंग क्या है कंप्लीट मैं आपको अभी बताने वाला हूं, समझा दूंगा जो भी नए ग्रेडिंग की जानकारी है। इससे पहले विभाग ने एक और जो बदलाव किया था, आईपी एड्रेस और बायोमेट्रिक हाजिरी के नियम। दोस्तों 2024-25 के मान्यता होना जरूरी है। कॉलेजों के पास में 500 से अधिक स्टूडेंटों के लिए आवेदन करने पर आए जो आईपी एड्रेस है वो भी अलग से लेना होगा। प्रत्येक माह बायोमेट्रिक उपस्थिति करवानी होगी। स्टूडेंट के आधार के आधार पर ही बैंक खाता जुड़ा होना चाहिए। ये सारी चीज़ें आईपी एड्रेस की वजह से अब छात्रों की जुलाई सेशन के बाद में बायोमेट्रिक नहीं हो पा रही है। जिन छात्रों की नहीं हुई है उन सभी को पता है आईपी एड्रेस 500 से ज़्यादा स्टूडेंटों पर लागू हो जाता है, ये भी समस्या है। और नए ग्रेडिंग तो है ही है, जिसके लिए अब जो कॉलेज के सचिव हैं, संभाग आयुक्त है कॉलेजों का, उन्होंने क्या कहा है कि एसजे विभाग ने स्टूडेंटों की छात्रवृत्ति के लिए नए ग्रेडिंग प्रणाली को लागू किया है, जबकि 99% कॉलेजों के पास नए ग्रेडिंग है ही नहीं। विभाग से नियमों में रियायत मांगी गई है, जिसका अब तक कोई निस्तारण नहीं हुआ है। दोस्तों प्रणाली को लागू कर दिया है विभाग ने अभी कुछ ही दिन पहले, और जिसकी ये अपडेट आप देख रहे हैं। लेकिन विभाग क्या अब इसमें छूट देगा इस वर्ष या नहीं, ये विभाग के ऊपर डिपेंड करता है। तो चलिए अब जान लेते हैं दोस्तों नए ग्रेडिंग या फिर NBA प्रणाली क्या है जो आपकी छात्रवृत्ति को यहाँ से रोक सकता है। तो NBA प्रणाली और नए ग्रेडिंग यहाँ से देखेगा। सबसे पहले मैं आपको समझा दूँ, नए ग्रेडिंग और NBA प्रणाली दोस्तों एक ग्रेड के रूप में होती है। कॉलेजों को A grade, B grade, C grade, D grade इस प्रकार से ग्रेड के रूप में चुना जाता है विभाग की तरफ से। जो सबसे कम ग्रेड का होता है उसको सबसे बेकार कॉलेज माना जाता है, इस प्रकार से ग्रेड होती है। लेकिन स्कॉलरशिप में ग्रेड किस प्रकार काम करती है, देखिए निजी क्षेत्र के विश्वविद्यालयों को नैक से बी या इससे ऊपर की ग्रेडिंग लेना अनिवार्य होता है, यानी कम से कम बी ग्रेड होना बहुत ज़रूरी है, तो ही छात्रों के लिए छात्रवृत्ति दे पाएगा विभाग उनके कॉलेज के स्टूडेंटों को। NAAC national assessment and accreditation council से बी ग्रेडिंग से नीचे या इससे नीचे होने पर ऐसे निजी क्षेत्र के विश्वविद्यालयों में पढ़ने वाले, यानी यहाँ देखिए दोस्तों पढ़ने वाले गरीब जरूरतमंद छात्र छात्राएं भी छात्रवृत्ति व फीस आपूर्ति के लिए अयोग्य हो जाएंगे। अगर ये ग्रेड नहीं है ना तो छात्र एवं छात्राएं दोनों छात्रवृत्ति के लिए अयोग्य माने जाएंगे। जिला समाज कल्याण अधिकारी डॉक्टर अमरनाथ यति बताते हैं कि SICTE से अनुमोदित तकनीकी पाठ्यक्रम संचालित करने वाले संस्थाओं से अलग से NBA NAAC grading लेने के लिए कहा जा रहा है, यानी कि कॉलेजों से कहा जा रहा है कि ग्रेडिंग लीजिए तभी आपके छात्रों को स्कॉलरशिप मिल पाएगी। विभाग की तरफ से ग्रेडिंग नहीं होने पर छात्रों की छात्रवृत्ति को कॉलेज और विश्वविद्यालय सभी की एक साथ रुक जाएगी। लाखों छात्रों की स्कॉलरशिप उनके अकाउंट में नहीं डलेगी। इसके अलावा छोटा सा अपडेट ये भी देख सकते हैं, ये बहुत पुराना है जो पहले भी विभाग ने लागू किया था, जिसको लेकिन बाद में रोक दिया था। निजी संस्थाओं में NBA ग्रेडिंग लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगले सत्र 2024-25 में NBA ग्रेडिंग नहीं लेने से छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति की पूर्ति एवं फीस के लिए अयोग्य माना जाएगा अगर NBA ग्रेडिंग नहीं लेते हैं तो। ये NBA ग्रेडिंग के लिए जो अपडेट है विभाग का यही है कि NBA ग्रेडिंग है ना दोस्तों, इसी से छात्रों को छात्रवृत्ति मिल पाएगी, नहीं तो कॉलेज स्तर पर ही आपकी स्कॉलरशिप रुक जाएगी। आगे पहुंच गया है आपका फॉर्म DLO के पास, फॉर्म का जो आपका बिल है स्कॉलरशिप का बन गया है, अलग सारी अलग बात है। लेकिन दोस्तों NBA ग्रेडिंग बड़ी समस्या आ चुकी है छात्रों के सामने, जिन जिन को नहीं पता है दोस्तों बहुत बड़ी बात है, लेकिन जो छात्र जानते हैं वो तो इस चीज़ को समझ रहे हैं, बहुत बड़ी समस्या है। आगे देखना यह है क्या इसको दोबारा से विभाग फिर हटाएगा, क्योंकि राजस्थान के 99% कॉलेजों के पास में NBA ग्रेडिंग प्रणाली है ही नहीं, लेकिन स्कॉलरशिप में इसको लागू कर दिया है, बड़ी समस्या है। तो दोस्तों क्या कहना है आपका, स्कॉलरशिप तो पहले से ही नहीं मिल रही, पहले ही दिमाग खराब है छात्रों का, हमारे जितने भाई हैं सभी को पता है बहुत बड़ी समस्या है, लेकिन ऊपर से ये और एक बहुत बड़ा पहाड़ टूट पड़ा है। तो दोस्तों क्या है आप बताइएगा, कमेंट करिएगा, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा ये भी आप बता सकते हैं, और जो भी आपकी इच्छा है कमेंट करिएगा। अपनी अगर निजी कोई प्रॉब्लम है कमेंट करके पूछ सकते हैं। आसान दोस्तों कंप्लीट जानकारी अच्छी है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लो भाई साहब। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ वो भी चैनल भी सब्सक्राइब कर लो, सारी चीज़ के अपडेट मिलेंगे आपके लिए। स्कॉलरशिप एजुकेशन संबंधित भर्ती अपडेट जो भी आएगा धीरे धीरे आपको सब चीज़ का अपडेट आपके लिए टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए धन्यवाद।